नमस्कार दोस्तों, आज हम लोग शुरू करेंगे बाल विकास का। अभी तक हम लोगों ने जितना भी पढ़ लिया है उससे रिलेटेड जितने भी क्वेश्चंस आज तक आए हुए हैं विभिन्न परीक्षाओं में, जैसे सीटेट हो गया, UPTET हो गया, तो उसका संकलन मैंने किया है और जो संभावित क्वेश्चन है आगे आ सकते हैं उनको भी मैंने इसमें जोड़ा है। तो आइए देखते हैं। पहली सीरीज का ये पहला भाग है। अभी एक या दो पेपर में और बनाऊंगा जिससे आपको ज़्यादा से ज़्यादा लाभ मिल सके। तो देखते हैं पहला क्वेश्चन, बाल विकास का क्या अर्थ है? तो बालक की लंबाई, मोटाई, चौड़ाई, इसमें विकास को हम वृद्धि कहते हैं। बालक का बौद्धिक और मानसिक विकास और बालक का सर्वांगीण विकास। तो सबसे उपयुक्त आंसर यहाँ पे है आपका बालक का सर्वांगीण विकास। इसमें हो जाएगा आंसर सी। विकास की प्रक्रिया बालक के गर्भावस्था से लेकर जीवन पर्यंत एक क्रम में चलती है। यह कथन है हरलॉक का, तो इसमें याद करने वाली चीज है, याद कर लीजिएगा। शैशवावस्था को सीखने का आदर्श काल वैलेंटाइन ने कहा है। सीखने का आदर्श काल वैलेंटाइन ने कहा है। मानव को जो कुछ भी बनना होता है वह प्रारंभिक पांच वर्षों में ही बन जाता है। यह कथन किसने कहा है? ये फ्रायड ने कहा है। शैशवावस्था में बालक में प्रेम भावना काम प्रवृत्ति पर आधारित होती है। यह भी कथन फ्रायड ने ही कहा है। कौन सी मानव की अवस्था सामाजिकता के अधिकतम विकास एवं शैक्षिक विकास के लिए सर्वा सबसे उत्तम मानी जाती है? तो ये है बाल्यावस्था। किशोरावस्था को बढ़ते हुए संघर्ष, तनाव, तूफान एवं विरोध की अवस्था किसने कहा है? तो ये कहा है स्टैनले हॉल ने। किशोरावस्था को बढ़ते हुए संघर्ष, तूफान, तनाव, तूफान एवं विरोध की अवस्था स्टैनले हॉल ने कहा है। ये सब दोस्तों हम लोग पढ़ चुके हैं, केवल एज अ रिवीजन हम लोग इसको कर रहे हैं कि आपको आइडिया हो जाए कि कहाँ से कैसा प्रश्न बन सकता है। आइए अगले प्रश्न पे देखते हैं। ईश्वर व धर्म में विश्वास की अवस्था की पहचान है, तो ये किशोरावस्था में अधिकांश आता है। सामाजिक विकास से अभिप्राय सामाजिक संबंधों में परिपक्वता प्राप्त करने से है। यह कथन भी हरलॉक का है। किस अवस्था में बालक सामाजिकता से परे होता है? तो ये अवस्था शैशवावस्था है। संवेग व्यक्ति की उत्तेजित दशा है, ये किसका कथन है? वुडवर्थ ने कहा है। किस अवस्था में संवेगात्मक व्यवहार प्रायः अस्थिर होता है? तो इसमें शैशवावस्था सही होगा, संवेगात्मक व्यवहार अस्थिर होता है। फिर बाल्यावस्था में स्थिरता की ओर अग्रसर होता है और किशोरावस्था में फिर संवेग उग्र हो जाते हैं। अधिक उग्र संवेग किस अवस्था की निशानी है? किशोरावस्था की। विकास का तात्पर्य है वह प्रक्रिया जिसमें बालक परिपक्वता की ओर बढ़ता है। विकास का मतलब ही है परिपक्वता की ओर बढ़ना। अगला क्वेश्चन है, विकास के किस काल को अत्यधिक दबाव व तनाव का काल कहा जाता है? तो इसका आपका सही उत्तर होगा किशोरावस्था को। देखते हैं अगला पेज। पूर्वाग्रही किशोर या किशोरी अपनी समस्या के प्रति कठोर होंगे। पूर्वाग्रह का मतलब है जैसे पहले से किसी के मन में बना रहे कोई चीज, कोई धारणा, तो वो किसी और की बात सुनते ही नहीं है, उन्हें केवल उसी चीज से मतलब होता है। कितना भी तर्क दे के आप समझा लो, लेकिन वो अपने पूर्वाग्रह से बाहर निकल ही नहीं पाते हैं। तो माँ बाप के साय से बाहर निकलकर अपने साथी बालकों की संगत को पसंद करना संबंधित है पूर्व किशोरावस्था से। किशोरावस्था में किशोरों में कौन से गुण आते हैं? ईश्वर की पूजा की भावना, विपरीत लिंग के प्रति आकर्षण, कल्पना की प्रधानता, तो ये सारे ही गुण आते हैं किशोरावस्था में। उन्नीसवां प्रश्न है, यौवन की आयु कहा जाता है पूर्व किशोरावस्था को, जो तेरह से सत्रह साल होती है, तो इसी को हम यौवन की आयु कह देते हैं। मैं कौन हूँ, क्या हूँ, मैं भी कुछ हूँ आदि ऐसी प्रबल भावनाएँ किशोरावस्था में आती हैं। अगला है, विकास परिवर्तन श्रृंखला की वह अवस्था है जिसमें बच्चा भ्रूणावस्था से लेकर प्रौढ़ावस्था तक गुजरता है। यह कथन किसका है? यह कथन मोनरो का है। ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है, इंपॉर्टेंट हमने लिख रखा है, जो जो क्वेश्चंस इंपॉर्टेंट हैं आपके लिए। अगला अंतिम क्वेश्चन है बाईसवां, बाल मनोविज्ञान में अध्ययन किया जाता है गर्भकालीन अवस्था से परिपक्वावस्था तक, मैच्योरिटी लेवल तक। तो ये है ट्वेंटी टू क्वेश्चंस हो गए आपके। आगे बढ़ते हैं हम लोग। शैशवावस्था में बालक का भार बालिका से जाहिर सी बात अलग होता है, ये हमने पढ़ाया भी था। विकास के संदर्भ में कौन सा कथन सत्य नहीं है? सत्य नहीं है, ये आपको प्रश्नों को बहुत ध्यान से पढ़ना है। तो कौन सा सत्य नहीं है? विकास उकसाने या बढ़ावा देने से होता है, तो ऐसा नहीं होता है कि विकास उकसाने या बढ़ावा देने से हो। बच्चों के संज्ञानात्मक विकास को सबसे अच्छे तरीके से कहाँ परिभाषित किया जा सकता है? तो ये है विद्यालय एवं कक्षा में। किशोरावस्था होती है तेरह से अट्ठारह साल तक। गर्भ में बालक को विकसित होने में कितने दिन लगते हैं? दो सौ अस्सी दिन लगते हैं। अट्ठाईसवां प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा विकास का सिद्धांत है? सभी की विकास दर समान नहीं होती, ये विकास का सिद्धांत है। ये बताया भी था विकास की भिन्नता का सिद्धांत। तो इसमें अंतिम क्वेश्चन है जो 2016 टीईटी में आया हुआ है। क्रोध व भय प्रकार हैं संवेग के, जाहिर सी बात है संवेग के प्रकार होंगे।
शारीरिक वृद्धि एवं उसके विकास को। शारीरिक वृद्धि अगर हो रही है तो वो अभिवृद्धि का भाग है। संवेग का शाब्दिक अर्थ है उत्तेजना या भावों में उथल पुथल। अंतिम अगला है बत्तीसवां क्वेश्चन कि शैशवावस्था के लिए उत्तम शिक्षण विधि, तो मांटेसरी विधि, खेल विधि और किंडरगार्टन विधि, ये सारी विधियाँ ही शैशवावस्था के लिए उत्तम विधि मानी जाती हैं। बाल विकास में 2014 टीटी में आया हुआ है, प्रक्रिया पर बल है, वातावरण अनुभव की भूमिका पर बल है, गर्भावस्था से किशोरावस्था तक का अध्ययन होता है। तो इसमें आपके सारे ही ऑप्शन सही होंगे, उपरोक्त सभी। बाल विकास का अध्ययन क्षेत्र है 2014 टीटी में पूछा गया है। बाल विकास की विभिन्न अवस्थाओं का अध्ययन, वातावरण का बाल विकास पर पड़ने वाले प्रभावों का अध्ययन, वैयक्तिक विभिन्नताओं का अध्ययन, तो ये सभी का अध्ययन क्षेत्र है हमारा बाल विकास, तो इसमें सारे ही ऑप्शन सही हो जाएँगे। 35 नंबर है, संवेगात्मक विकास को प्रभावित करने वाले कारक हैं, ये भी 2014 टीटी में आया हुआ है, तो इसका आंसर होगा ये सभी, शारीरिक स्वास्थ्य, मानसिक योग्यता और थकान, ये सभी संवेगात्मक विकास को प्रभावित करते हैं। सामाजिक प्रत्याशाओं के अनु, अनुरूप व्यवहार की योग्यता का अधिगम सामाजिक विकास कहलाता है, उक्त कथन है हरलॉक का। तो ये हो गए थर्टी सिक्स क्वेश्चंस। अब थर्टी सेवन की तरफ बढ़ते हैं। शैशवावस्था में बच्चों के क्रियाकलाप होते हैं मूल प्रवृत्त्यात्मक, उसमें कोई कुछ कर नहीं सकता, वो अपने आप ही जैसा व्यवहार करना होता है करते हैं, तो मूल प्रवृत्त्यात्मक होते हैं। दिए हुए प्राप्तांकों के समूह में जो प्राप्तांक सबसे अधिक बार आता है उसे कहते हैं बहुलांक, बहुल अंक यानी सबसे ज्यादा बार आने वाला अंक। अल्बर्ट बांडूरा निम्न में से किस सिद्धांत से संबंधित हैं? ये 2016 टीटी में आया हुआ है। तो अल्बर्ट बांडूरा सामाजिक अधिगम सिद्धांत से जुड़े हुए हैं, संबंधित हैं। तो मानसिक आयु का प्रत्यय दिया था बिने साइमन द्वारा, आप लोगों को याद होगा बिने साइमन परीक्षण जब आप लोगों ने पढ़ा था या मैंने समझाया था तो उसमें हमने बताया था कि सबसे पहला परीक्षण इन्हीं लोगों ने किया था और वो मानसिक आयु के आधार पर था। मतलब कोई बालक अगर अपनी क्लास का क्वेश्चन सॉल्व कर लेता है तो वो सामान्य बुद्धि, और जो अपनी क्लास का क्वेश्चन सॉल्व नहीं कर पाता है, मान लीजिए वो फोर्थ, मान लीजिए फिफ्थ में है, फोर्थ का क्वेश्चन नहीं सॉल्व कर पाता है तो मंद बुद्धि मान लिया जाता है, और फोर्थ में है फिफ्थ का क्वेश्चन सॉल्व कर लेता है आ, तो वो अच्छी बुद्धि वाला माना जाता है। तो इस तरह से आ, मानसिक आयु के आधार पर इन्होंने बिने साइमन द्वारा ये परीक्षण किया गया था।
तो टर्मन के अनुसार 90 से 100 बुद्धि लब्धि का बालक माना जाता है, सामान्य बुद्धि। इसकी हमने पूरी टेबल भी बनवाई थी कि किस किससे किसके बीच में आ, क्या माना जाता है। ये मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है। भाटिया बैटरी का प्रयोग निम्न में से आ, किसके मापन हेतु किया जाता है? तो ये दो बार टीटी में आया हुआ है 2013 और 2016 में। बुद्धि मापन के लिए प्रयोग होता है और भाटिया बैटरी को नागपुर के चंद्रमोहन भाटिया ने बनाया था। तो इसको भी याद आप लोग रखना, क्योंकि ये पूछा जा चुका है तो हो सकता है कि अगली बार ये पूछा जाए कि किसने इसका निर्माण किया था। संज्ञान किस बुद्धि के सिद्धांत का हिस्सा है? तो गिलफोर्ड के सिद्धांत का हिस्सा है संज्ञान। चौवालीसवां है, बिने साइमन परीक्षण द्वारा मापन किया जाता है विशिष्ट बुद्धि। विशिष्ट बुद्धि का मतलब यहाँ पे है जो मानसिक रूप से थोड़ा कमजोर थे बालक, बिने साइमन ने उन पे ये परीक्षण किया था, उनको अलग करने के लिए, उनको अलग से उनके शिक्षण व्यवस्था करने के लिए ये इनका प्रयोग था। तो विशिष्ट बुद्धि वाले बालकों के लिए है। कोहलबर्ग का विकास सिद्धांत निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? तो कोहलबर्ग का सिद्धांत नैतिक विकास से संबंधित है, जिसकी इन्होंने तीन अवस्थाएँ बताई थी, पूर्व नैतिक अवस्था, नैतिक अवस्था और उत्तर नैतिक अवस्था। ये कहीं कहीं पर पूर्व परंपरागत नैतिक अवस्था और पूर्व परंपरागत के अलावा नैतिक अवस्था, परंपरागत नैतिक अवस्था इस तरह से भी मिलता है, तो इसको भी आप याद रखना। दोस्तों वीडियो थोड़ा सा लंबी हो रही है तो बाकी का देखता हूँ। हाँ ठीक है, हो जाएगा अभी तो फिफ्टी क्वेश्चंस तक आ जाने चाहिए। फोर्टी सिक्स नंबर है, वह स्तर जिसमें बच्चा किसी वस्तु एवं घटना के बारे में तार्किक रूप से सोचना शुरू कर देता है। 2011 टीटी में आया था। तो इस अवस्था को मूर्त संक्रियात्मक अवस्था कहा जाता है, जिसमें वो मूर्त रूप से सोचना, तार्किक करना, तर्क करना शुरू कर देता है। 47 ये जीन पियाजे का जब आप सिद्धांत पढ़ेंगे उसमें हमने बताया भी था आ, कैसे कैसे वो किस अवस्था में सोचना शुरू करता है। बच्चों के सामाजिक विकास में खेल का विशेष योगदान होता है। जरूरी है सामाजिक विकास के लिए खेल का बहुत महत्व है, क्योंकि कोई भी बच्चा आ, खेल के माध्यम से ही जीत हा, जीत का अनुभव करता है, हार का अनुभव करता है। अपरिचित लोगों से सामंजस्य बिठाने की योग्यता भी उसे खेल के माध्यम से ही आती है। तो बहुत सारे सामंजस्य बनाने की क्षमता, समायोजन की क्षमता, ये सारी योग्यताएँ उसको खेल के माध्यम से ही आती हैं। तो सामाजिक विकास में खेल का बहुत महत्व है। 48 नंबर है, किसके अनुसार बच्चे सक्रिय ज्ञान निर्माता तथा नन्हे वैज्ञानिक हैं जो संसार के बारे में अपने सिद्धांतों की रचना करते हैं? तो ये जीन पियाजे के द्वारा कहा गया है। बाल केंद्रित शिक्षा शास्त्र का अर्थ है बच्चों की अभिव्यक्ति और उनकी सक्रिय भागीदारी को महत्व देना। अगला है वाइगोत्स्की के अनुसार बच्चे सीखते हैं वयस्कों और समवयस्कों के साथ परस्पर क्रिया से। तो ये वाइगोत्स्की के अनुसार बताया गया है कि वयस्कों और समवयस्कों के साथ परस्पर क्रिया से बच्चे सीखते हैं। फिफ्टी वन है पूर्व संक्रियात्मक काल में आने वाली संज्ञानात्मक योग्यता है दूसरे के दृष्टिकोण को समझने की योग्यता। तो इसमें ये हो जाएगा। फिर अंतिम क्वेश्चन है, पियाजे के अनुसार दो से सात वर्ष के बीच एक बच्चा संज्ञानात्मक विकास की किस अवस्था में होता है? तो आपको पता होगा, पहली अवस्था इन्होंने संवेदी गामक अवस्था बताई थी, दूसरी अवस्था पूर्व संक्रियात्मक, फिर मूर्त संक्रियात्मक और लास्ट में औपचारिक संक्रियात्मक। तो इसका उत्तर आपका हो जाएगा पूर्व संक्रियात्मक अवस्था दो से सात साल। तो इसमें ये 52 क्वेश्चंस हैं दोस्तों, और काफ़ी लंबा वीडियो हो गया है, फिर मुझे कंप्रेस करने में दिक्कत होगी। तो अगले पार्ट में मैं इसके आगे के 50 क्वेश्चंस को डालूँगा और उम्मीद करता हूँ कि ये आप लोगों को काफ़ी पसंद आएगा और आपकी परीक्षा में काफ़ी मदद करेगा। तो इस भाग में इतना ही। आ, मैं ASHISH PRATAP, आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद वीडियो देखने के लिए।